नमस्कार, मैं हूं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं news4Nation. RJD supremo Lalu Prasad Yadav के छोटे बेटे तेजस्वी यादव कहाँ हैं, ये सवाल सब कोई जानना चाहता है। उस सवाल में जाने से पहले आपको हम ये तस्वीर दिखाते हैं। तस्वीर है 29 मई की, जब तेजस्वी यादव ने विधानमंडल दल की बैठक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके आधे घंटे के बाद ही पटना से रवाना हो गए। देखिए तस्वीरों में किस तरीके से तेजस्वी यादव पटना एयरपोर्ट पर आखिरी बार पटना में नजर आए और फोन पे बात करते करते एयरपोर्ट के अंदर दाखिल हो गए। उसके बाद से कहाँ हैं ये किसी को पता नहीं है। इक्के दुक्के ऐसे मौके आए हैं जब वो Twitter पे नजर आए हैं, खास करके वीर कुंवर सिंह की जयंती की बात हो या फिर उनके पापा लालू यादव के जन्मदिन की बात, तेजस्वी यादव यहाँ पे नजर आते रहे हैं। लेकिन सबसे खास बात यह है कि लोकसभा चुनाव में मिली बड़ी हार के बाद तेजस्वी यादव जो हैं वो आखिर कर क्या रहे हैं। ये सवाल इसलिए क्योंकि bihar के Nitish Kumar से तेजस्वी यादव सीधी लड़ाई में हैं। 2020 में जो उनके समर्थक हैं उनको बतौर सीएम देख रहे हैं। लिहाजा सवाल इस बात को लेकर खड़ा होता है कि तेजस्वी यादव कर क्या रहे हैं। ये सवाल इसलिए भी क्योंकि bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar बीते जब से चुनाव के नतीजे आए हैं तो सबसे पहले दिल्ली जाते हैं, वहां एनडीए की बैठक में शामिल होते हैं। उसके बाद वहां से आने के बाद उनका जो भी मनमुटाव होता है बीजेपी के साथ में, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, लेकिन रुकते नहीं हैं। उसके बाद एक के बाद एक समीक्षा जो बैठकें हैं वो चल रही हैं, कभी लॉ एंड ऑर्डर को लेके तो कभी bihar में शराबबंदी को लेकर के, तो कभी अलग-अलग विभागों के सरकारी कार्यक्रम या फिर उनकी जो योजनाएं चल रही हैं उसमें सरकार किस तरह से किस तरीके से काम हो रहा है, इन तमाम चीज़ों पर bihar के मुख्यमंत्री नीतीश Nitish Kumar लगातार बैठक कर रहे हैं, लेकिन तेजस्वी यादव फ्रेम से गायब हैं। ये सवाल इसलिए भी क्योंकि उनके समर्थक उनको ढूंढते हैं, क्योंकि लोकसभा चुनाव के बाद अमूमन ये देखा गया है कि जो भी हारता है वो अमूमन बेहद सक्रिय तौर से फिर से मैदान में उतर जाता है। लेकिन आरजेडी में इस बार सब कुछ मिसिंग है क्योंकि तेजस्वी यादव ही मिस हैं। सबसे बड़ी बात यह कि ये जो अंतिम तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं बार बार अपनी स्क्रीन पर, वो तस्वीर ये कहानी कहती है कि 29 मई के बाद से आज तक यानी कि कुल 16 दिन गुजर चुके हैं और तेजस्वी यादव का कोई पता नहीं है। क्या तेजस्वी यादव ने एकांतवास ले लिया है या किसी दूसरे प्रोजेक्ट पे लग गए हैं? ये सवाल इसलिए भी कि क्या तेजस्वी यादव 2020 के विधानसभा चुनाव को लेकर के कोई अंदर खाने से रणनीति बनाने में जुटे हैं? इन तमाम चीज़ों पे नज़रें बनी हुई हैं। लेकिन दूसरी तरफ की बात करें तो Nitish Kumar बेहद एक्टिव होकर के लगातार काम कर रहे हैं, चाहे वो उनके मंत्री हों, विभाग हो, योजनाएं हों या फिर आ, उनके व्यक्तिगत कार्यक्रम, तमाम चीज़ों में वो बेहद सक्रिय तौर पे नज़र आते रहे हैं। लेकिन इन सब के से अलग अगर थोड़ा आगे आपको लेके चलें तो बता दें कि इसी महीने की 28 तारीख से यानी कि 28 जून से बिहार विधानमंडल दल जो विधानमंडल है वहाँ पर जो मानसून सत्र है उसकी शुरुआत होने वाली है। सबसे ख़ास बात यह कि उनतीस अट्ठाईस तारीख से शुरू होने वाला मानसून सत्र जो है वो उनतीस तारीख से एक्टिव माना जा रहा है। लेकिन पंद्रह दिन के इस वक्त में तेजस्वी यादव की गैर मौजूदगी में सवाल ये भी खड़ा हो रहा है कि क्या विपक्ष जो है पूरी तरीके से तैयार है सरकार से दो दो हाथ करने के लिए, क्योंकि जब से Nitish Kumar अलग हुए हैं, खास करके महागठबंधन से खुद को अलग किया, उसके बाद से तेजस्वी यादव बेहद आक्रामक रहे हैं सदन के अंदर और बाहर भी। पहला मौका ऐसा होगा जब तेजस्वी यादव लोकसभा चुनाव में मिली बड़ी हार के बाद से गायब हैं। सवाल इसलिए भी कि विधान सभा का जो सत्र होना है मानसून का, वो 21 दिन तक चलेगा इस बार, और 21 दिन के सत्र में विपक्ष की क्या भूमिका होगी और किस तरीके से तैयारियां की जा रही हैं, इन तमाम चीज़ों पे सस्पेंस बना हुआ है क्योंकि तेजस्वी यादव खुद गायब हैं। नज़रें तेजस्वी यादव को ढूंढ रही हैं कि आखिर तेजस्वी यादव हैं कहाँ और कर क्या कुछ रहे हैं। News4Nation आपको छोड़ जाता है तेजस्वी यादव की उस आखिरी वीडियो के साथ जो हमने अपने कैमरे से कैद की थी उनतीस मई को, जब वो पटना से कहीं जा रहे थे।
देखो भैया बात करते हैं ना
कितना
हाँ दस हजार के बात किया और पीछे आओ धीरे धीरे पीछे आओ धीरे धीरे पीछे आओ नहीं।
क्या?
की पौराणिक संख्या एक तीन सात सात से यात्रा करने वाले सभी यात्रियों से निवेदन है कि जिन्होंने औपचारिक जांच की प्रक्रिया पूरी कर ली है, वे सुरक्षा जांच के लिए प्रस्थान।